दोस्तों मैंने होटल स्टाइल जो है सांभर बनाया और इसे बनाना बहुत ही आसान है। जो घर पर सामान पड़ा होता है, जो सब्जियां पड़ी होती हैं, उसी से ही बहुत ही आसानी से बन जाता है और खाने में सुपर टेस्टी है। और आप जो है इसे dosa के साथ खाइए, idli के साथ खाइए, या फिर मैं तो कह रहा हूँ आप ऐसे ही राइस के साथ भी इसे ट्राई कर सकते हैं। तो देर न करते हुए चलिए किचन में बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe बटन पर क्लिक करके चैनल को Subscribe कर लें। साथ ही पास में बने घंटे पर भी दबा दें। उसके बाद में ऑल पर क्लिक करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सांभर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर जो है वो एक कटोरी तूर दाल ली है, जिसे जो है वो माँ की दाल भी कहा जाता है, साथ में अरहर की दाल भी बोला जाता है। तो आपको जो है यहाँ पर एक कटोरी ले लेनी है और इसे जो है वो पानी डाल के हमें अच्छी तरीके से जो है वो लगभग दो बार रगड़ रगड़ के धो लेना है, ताकि इसके ऊपर जो भी पॉलिश वगैरह होती है वो अच्छी तरीके से निकल जाए और हमारी दाल जो है वो बढ़िया सी एकदम धुल के तैयार हो जाए। तो इस तरीके से आप लोग जो है वो हाथ से इसे अच्छी तरीके से रगड़ के और धो दीजिए और इसका पानी सारा फेंक दीजिए। और इसके बाद में हम लोग क्या करेंगे कि इसे जो है हमें उबालना है दाल को। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर जो है वो दोस्तों ये कुकर ले लिया है और कुकर में जो है हम लोग दाल डालेंगे और दाल डालने के बाद में इसमें हम लोग पानी डालेंगे। पानी जो है मैं यहाँ पर एक कटोरी मैंने दाल ली है तो मैं यहाँ पर तीन कटोरी पानी मैं यहाँ पर जो है वो डाल देता हूँ। अगर आप कप से डालें तो एक कप अगर दाल ली है तो तीन कप पानी आपको डालना है। और इस तरीके से अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एक चम्मच जो है मैं हल्दी पाउडर डाल रहा हूँ। हम लोग यहाँ पर जो है वो नमक अभी ऐड नहीं कर रहे हैं, नमक हम लोग बाद में ऐड करेंगे। और दाल को उबालते समय यहाँ पर हम लोग नमक नहीं ऐड करेंगे। और इस तरीके से जो है हम लोग मिक्स कर देंगे हल्दी, ताकि अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए और ढक्कन लगा के इसे गैस पर रख देंगे। देखिए हर कुकर का अपना अलग अलग होता है, किसी में चार सीटी में बन जाएगी, किसी में सात सीटी में भी बनेगी। तो मैंने जो है वो दाल उबालने में मुझे यहाँ पर पाँच सीटी मैंने लगाई है और हमारी दाल बढ़िया तरीके से यहाँ पर जो है वो उबल के रेडी हो गई है। तो आपको इस तरीके से बढ़िया से एकदम दाल जो है वो उबाल लेनी है। दाल जो है वो खड़ी नहीं रहनी चाहिए, बल्कि जो है वो बढ़िया तरीके से एकदम बॉयल हो जाए तो जो है इसका टेक्सचर काफ़ी बढ़िया आएगा और सांभर खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो दाल दोस्तों रेडी हो गई। इसके बाद में मैंने गैस पर जो है वो एक कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई रखने के बाद में इसमें दोस्तों हम लोग जो है दो चम्मच यहाँ पर रिफाइंड ऑयल डाल देता हूँ मैं। दोस्तों यहाँ पर तेल जो है वो गर्म हो चुका है। इसके बाद में मैं यहाँ पर एक चम्मच सरसों के दाने जो है वो डाल देता हूँ, मतलब मस्टर्ड सीड्स। और इसके बाद में दोस्तों एक चम्मच मैं यहाँ पर जो है वो जीरा डालूंगा। जीरा ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल दीजिए, अदरवाइज़ कोई बात नहीं है। और जीरा और सरसों को हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा जो है वो चटकने देते हैं। इसके बाद में दोस्तों हम लोग यहाँ पर डालेंगे करी पत्ता। करी पत्ता बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अगर नहीं है तब तो कोई बात नहीं, बट अगर है तो ज़रूर डालिए। करी पत्ता जो है वो सांभर में बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही मज़ेदार इससे टेस्ट आता है। अच्छा, इसके बाद में दोस्तों जो है हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर आधा चम्मच हींग डाल देंगे। हींग से बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है सांभर में, तो हींग डालना भी यहाँ पर दोस्तों बहुत ही ज़रूरी है।
और इसके बाद में हींग डालने के बाद में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर आधा कप मैंने गाजर डाल ली है। गाजर को मैंने बड़ा बड़ा काट लिया था इस तरीके से और आधा कप मैंने दोस्तों यहाँ पर बीन्स भी डाल दी है। देखिए आप अपनी मर्ज़ी की यहाँ पर सब्जियाँ डाल सकते हैं, बट दोस्तों जो है आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आप पत्तेदार सब्जी का यूज़ ना करें। इस तरीके से कोई भी हार्ड वेजिटेबल्स होती है ना, उन्हें ही डालिए। पत्तेदार सब्जियां जो है सांभर में बिल्कुल भी बढ़िया नहीं रहती हैं। इसके बाद में दोस्तों मैंने यहाँ पर एक कप जो है वो लौकी डाल दी है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर कद्दू भी डाल सकते हैं या ड्रम स्टिक भी डाल सकते हैं। ड्रम स्टिक एक्चुअली मुझे मिल नहीं पाई थी तो इसलिए मैं यहाँ पर स्किप कर रहा हूँ। बाकी जो सब्जियाँ हमारे पास थी वही मैंने यहाँ पर दोस्तों डाल दी हैं। इसके बाद में इसे अच्छी तरीके से हम लोगों को फ्राई करना है। लगभग मान के चलिए आप 20 से 30 परसेंट इसे अच्छी तरीके से यहाँ पर पका लेना है। इसके बाद मैंने तीन साबुत लाल मिर्च डाल दी हैं। अगर साबुत लाल मिर्च आप चाहें तो पहले तड़के में भी डाल सकते हैं। ऑयल जब डाला था, सरसों और जीरा डाला था, उसके बाद में डाल दीजिए, बट मैंने यहाँ पर डाल दी हैं। और इसके बाद में दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर जो है वो कटा हुआ प्याज डाल देंगे। मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज काट लिए थे और उन्हें जो है यहाँ पर डाल दिया। इन्हें भी अच्छी तरीके से हम लोग दोस्तों भून लेंगे। और हमारी सब्जियां देखिए कितनी बढ़िया सी लग रही हैं और सांभर की recipe काफ़ी हेल्दी बनने वाली है। सारी सब्जियों का मिक्सर है ना, तो बहुत ही बढ़िया लगेगा। एक चम्मच मैं यहाँ पर हल्दी पाउडर डाल देता हूँ और उसके बाद में दोस्तों हम लोग जो है यहाँ पर लगभग एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर भी डाल देंगे। और ज़्यादा लाल मिर्च का पाउडर मत डालिए, अदरवाइज़ क्या होगा कि इसका कलर जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा रेड हो जाएगा और सांभर जो है ज़्यादा रेड देखने में भी बढ़िया नहीं लगेगा। और इस तरीके से देखिए कितनी बढ़िया तरीके से हमारी सब्जियां यहाँ पर भून के दोस्तों रेडी हो गई हैं। अब हम लोग दोस्तों यहाँ पर जो है वो टमाटर डाल देंगे। मैंने यहाँ पर दो फाइन चॉप्ड टमाटर डाले, दो मीडियम साइज़ के टमाटर थे रेड कलर के, बढ़िया से उन्हें फाइन चॉप्ड कर लिया था, उन्हें भी डाल के यहाँ पर अच्छी तरीके से हम लोग जो है वो भून लेंगे। और इस तरीके से आपको सब्जियाँ जो है वो अच्छी तरीके से भूननी है और सांभर बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही आसानी से दोस्तों बन जाता है। अगर आपको dosa की recipe देखनी है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप जा कर के दोस्तों देख सकते हैं। इसके बाद में एक चम्मच मैंने यहाँ पर धनिया पाउडर भी डाल दिया और इसे भी अच्छी तरीके से दोस्तों मिक्स कर देना है। मसाले आप बहुत ज़्यादा ज़्यादा मत डालिए, ज़्यादा मसाले से क्या होता है कि फिर जो सब्जियों का या दाल का टेस्ट है वो जो है उतना नहीं रह पाता है और वो मसाले ही ज़्यादा अपना असर दिखाते हैं। तो इसके बाद में यहाँ पर मैंने जो है स्वादानुसार नमक डाल दिया, लगभग मैंने दो से तीन चम्मच नमक डाल दिया है। और बहुत ही ज़रूरी है यहाँ पर sambar मसाला, चार चम्मच मैंने यहाँ पर sambar मसाला डाला है। अगर आप लोग दोस्तों कहेंगे तो मैं आपको sambar मसाला की recipe भी बना के जो है चैनल पर डाल दूँगा। और इस तरीके से हमें जो है वो मीडियम फ्लेम पे सारी सब्जियाँ, सारे मसालों को अच्छी तरीके से दोस्तों यहाँ पर भून लेना है। गैस का फ्लेम आप यहाँ पर जो है वो मीडियम ही रखिए, अदरवाइज़ क्या होगा कि मसाले हमारे जल सकते हैं। तो उसके बाद में दोस्तों सब्जियां रेडी हैं, तो अब हम लोग यहाँ पर जो है हमने जो दाल उबाली थी ना उसे यहाँ पर दोस्तों हम लोग ऐड कर देते हैं। और इस तरीके से दाल जो है हमें यहाँ पर अब अच्छी तरीके से दोस्तों जो है वो मिक्स कर देनी है।
और जो है सांभर बनाना बहुत ही आसान है। मैंने बस वही सब्जियां यूज़ की हैं जो हम लोगों के घर पे आराम से मिल जाती हैं। आपको कोई भी अलग से सब्ज़ी नहीं जो है लानी है, ना ही मैंने ऐसी कोई सब्ज़ी इसमें डाली है। और इसके बाद में दोस्तों जो है हम लोग बहुत ही ज़रूरी है यहाँ पर इमली का पानी। मैंने इमली ली थी, इमली को पानी में अच्छी तरीके से जो है वो घोल लिया था और इसका गूदा जो है वो यहाँ पर डाल दिया है। अगर दोस्तों आपके पास इमली नहीं है तो आप फिर क्या करिए कि जो है यहाँ पर या तो आमचूर पाउडर थोड़ा डाल दीजिए या फिर जो है नींबू भी आप ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद में दोस्तों आपको जितना जो है वो पतला सांभर रखना है उस हिसाब से आप यहाँ पर पानी ऐड कर दीजिए। मैंने तो यहाँ पर मान के चलिए आप लगभग आधा लीटर से ज़्यादा पानी ऐड किया है। सांभर जो है वो पतला ही अच्छा लगता है, इसलिए आप भी जो है आ, कम से कम इतनी दाल में आपको आधा लीटर से ज़्यादा ही पानी ऐड करना है। और अभी एक्चुअली ये स्लो जो है फ्लेम पे पकेगी भी तो पानी थोड़ा सा जल भी जाएगा, तो पानी थोड़ा सा ज़्यादा ही ऐड करिए ताकि जो है पकने के बाद में जो है वो गाढ़ी ना हो। सांभर जो है देखिए कितना बढ़िया लग रहा है दोस्तों। अभी तो पूरी तरीके से तैयार भी नहीं हुआ है, अभी तो इसे पकना बाकी है, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही लाजवाब बना है। तो इस तरीके से जो है हम लोग क्या करेंगे, अब गैस का फ्लेम यहाँ पर जो है वो दोस्तों हम लो कर देंगे और लो करने के बाद में इसे हम लोग जो है दोस्तों पकने देंगे। आराम से 20 से 25 मिनट आप पकाइए और आपके सांभर से बढ़िया सी एकदम खुशबू आने लगेगी और तब आप इसे खाइए, आपको मज़ा आ जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही आसानी से बन जाएगा, कुछ भी आपको यहाँ पर अलग नहीं करना है। हमारा सांभर दोस्तों रेडी हो गया है। मैं आपको इसे अलग एक बोल में निकाल के दिखाता हूँ कितना बढ़िया तरीके से लग रहा है ना, एकदम सुपर टेस्टी। तो इस तरीके से आप सांभर एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना और आपको अगर ये recipe पसंद आए ना तो आप अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ में इसे ज़रूर शेयर करना ताकि उन्हें भी पता चल सके कि इस तरीके से सांभर बनाना है। और सांभर बनाने का अलग-अलग तरीका दोस्तों हो सकता है, बट मैंने इसे अपनी तरीके से बनाया और इस तरीके से अगर आप ट्राई करेंगे तो आपको बहुत ही बढ़िया लगेगा। तो इस तरीके से दोस्तों जो है आप अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ इस वीडियो को एक बार ज़रूर शेयर कर दीजिए।
तो अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को Subscribe करके जो पास में बेल आइकन होता है उसे भी प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालता हूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और बस दोस्तों जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
Alright, alright, alright.